Abhiclassesdoubt में आपका स्वागत है और आपका सवाल है, आदिवासी इलाकों में किसका महत्वपूर्ण स्थान होता है? देखिए, ना केवल पुराने समय में बल्कि आज भी आदिवासी इलाकों में केवल एक ही व्यक्ति का महत्वपूर्ण स्थान होता है और उसे हम कहते हैं मुखिया का। यानी आदिवासी समूह जो होते हैं वो अपने मुखिया का हर बात को मानते हैं और उनके वो अनुयायी होते हैं। इसीलिए आदिवासी इलाकों में मुखियाओं का महत्वपूर्ण स्थान होता है। और इसीलिए जब हम इतिहास को देखते हैं तो बिरसा मुंडा एक तरह से मुखिया बन के उभरा था, जिनके लोग प्रशंसक थे, उनकी बातों को मानते थे और आदिवासी विद्रोह में उनका बहुत बढ़ चढ़ के योगदान रहा और वो एक मुखिया बनकर के उभरे थे। तो अगर आपसे पूछा जाएगा कि आदिवासी इलाकों में किसका महत्वपूर्ण स्थान होता है, तो आदिवासी के जो मुखिया होते हैं, जो हेड होते हैं, उनका एक महत्वपूर्ण स्थान होता है आदिवासी इलाकों में। तो ये था आपका सवाल। अगर कोई और सवाल है तो डाउट में जरूर कमेंट कीजिए। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू।